Hello, I am Neena Mahajan from Spiritual Academy for Commerce. Today we are again going to do how to journalize. Different different transactions को लेके journalize करना हमारा काम है। जब तक हमें journal के ऊपर पूरी पकड़ नहीं आ जाती तो हम एक अच्छे अकाउंटेंट नहीं बन पा सकते। तो that's why journal के लिए मेरी ज़्यादा वीडियोस बनाने का मोटिव यही है कि अलग अलग transactions पे आपको पता लगना चाहिए कि हम आपकी पकड़ होनी चाहिए कि आपने journal कैसे बनानी है। तो आज हम फिर डिस्कस करेंगे machinery purchased of ₹12,000। Business ने मशीनरी परचेज करी, कितने की? 12,000 की। जब बिजनेस चीज़ें परचेज करता है तो बिजनेस के पास चीज़ें आती हैं, लेकिन अब जब बिजनेस मशीनरी परचेज करने जा रहा है तो बिजनेस के पास क्या आ रहा है? मशीनरी। तो मेरा कौन सा डेबिट अप्लाई होएगा यहाँ पे? Debit what comes in. Business में कुछ आ रहा है तो मेरे को डेबिट का एस्पेक्ट मिल गया, तो मैं रिकॉर्ड कर सकती हूँ यहाँ पे मशीनरी अकाउंट डेबिट, क्योंकि बिजनेस बोलता है कि जो चीज़ मेरे पास आएगी मैं उसको डेबिट पे रख दूंगा। तो मैंने मशीनरी को डेबिट पे रख दिया 12,000, मशीनरी आ रही है। अब इसका क्रेडिट वाला एस्पेक्ट ढूंढना रह गया। अगर बिजनेस मशीनरी खरीदने जा रहा है और ये उधार पे नहीं है, क्योंकि उधार पे तब होती जब किसी पर्सन का नाम दिया जाता जिससे वो खरीदी होती और कुछ ना कहा जाता, लेकिन यहाँ पे सिर्फ ये बोला गया है कि मशीनरी खरीदी गई है, इसका मतलब बिजनेस कैश दे के आ रहा है, कैश दे के मशीनरी खरीद रहा है। तो मेरा क्रेडिट वाला एस्पेक्ट तीनों में से कौन सा हो गया? क्रेडिट what goes out. क्या जा रहा है? कैश जा रहा है। तो जो भी क्रेडिट पे होएगा उसको 2 से शुरू करूंगी, आधे से, टू कैश अकाउंट, कैश जा रहा है। तो मेरी transaction क्या हो गई? Journal मेरी बन गई machinery account debit to cash account, और रूल कौन सा अप्लाई हो गया? Debit what comes in and credit what goes out. अब मेरा next, machinery sold at ₹10,000, its book value is 11,000। Book value का क्या मतलब होता है? बुक वैल्यू का मतलब होता है कि चीज़ को यूज़ करने के बाद उसकी वैल्यू कितनी रह गई है। और आपने जब भी चीज़ बेचनी है उसकी कॉस्ट से उसकी सेल को कंपेयर नहीं करना, उसकी कॉस्ट को सेल से कंपेयर कभी नहीं करना, आपने बुक वैल्यू को सेल से कंपेयर करना है, क्योंकि कॉस्ट होता है जिस प्राइस पे आपने वो चीज़ खरीदी थी, और बुक वैल्यू होता है कि उसको यूज़ करने के बाद, डेप्रिशिएट होने के बाद वो चीज़ कितने की रह गई है। आपने यूज़ कर करके वो चीज़ कितने की कर छोड़ी? 11,000, और आप बेच रहे हो 10,000 पे। तो अगर मशीनरी बिक रही है तो इसका मतलब बिजनेस में क्या आ रहा है? डेबिट what comes in, क्या आ रहा है? कैश आ रहा है, cash account debit.
Cash account debit, कितना कैश आ गया आपके पास? 10,000, क्योंकि आप कितने पे बेच रहे हो? 10,000 पे बेच रहे हो, डेबिट what comes in. लेकिन अब ये बात है कि मशीनरी कितने की जा रही है, लेकिन मशीनरी तो हमारी बुक से 11,000 की ही जा रही है। तो हम क्या करेंगे, credit what goes out, credit what goes out to machinery, to machinery मैंने लिख दी कितनी, 11,000 की, मैंने मशीनरी 11,000 की लिख दी। लेकिन मुझे पता है कि मेरा डेबिट और क्रेडिट साइड क्या होना चाहिए, टोटल मैच करना चाहिए। डेबिट का टोटल क्रेडिट के टोटल के साथ मैच करना चाहिए, नहीं कर रहा। मेरी डेबिट साइड 1000 छोटी है। गुड्स के केस में मैं कभी भी प्रॉफिट या लॉस अलग से नहीं लिखती, क्योंकि गुड्स के केस में गुड्स होती है रोज़मर्रा की डेली यूज़ की चीज़ें, डेली जिसमें बिजनेस डील कर रहा है, उसको खरीद रहा है, उसको बेच रहा है। लेकिन ये जो एसेट्स होती हैं इनको बेचने या खरीदने पे कोई भी नुकसान या प्रॉफिट होता है तो हमें उसे अलग से मेंशन करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे 11,000 की मशीनरी को 10,000 में बेच रही हूँ। 11,000 की मशीनरी को अगर मैं 10,000 में बेच रही हूँ तो मेरा 1,000 का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। और लॉसेस के लिए बिजनेस क्या बोलता है, debit all expenses and losses, कि मैं अपने नुकसान को कहाँ पे रखूँगा, डेबिट पे रखूँगा। तो मेरा नुकसान का क्या नाम हो गया, loss on sale account debit. मेरे सेल करने पे लॉस हो गया, वो लॉस कितने का हो गया, 1000 का। तो मैंने वो नुकसान को डेबिट पे लिख दिया और मेरी एंट्री का टोटल भी मैच कर गया, डेबिट का टोटल भी 11,000 आ गया और क्रेडिट का टोटल भी 11,000 आ गया। अब मेरे पास आगे है cash given to Hari Kumar on behalf of the Ravi Kumar ₹5,000। कहता मैंने हरि कुमार को, बिजनेस कहता मैंने हरि कुमार को कैश पकड़ा दिया, किसके कारण, रवि कुमार के कहने के पर। देखिए अगर हमने किसी को कोई पैसे देने हैं और अगर उसका सर्वेंट लेने आ जाता है तो मैं ये नहीं कहती हूँ कि उसका सर्वेंट से पैसे मैंने देने थे ख़त्म हो गए। मैं बोलती हूँ कि मैंने जिसको पैसे देने थे मेरा उधार ख़त्म हो गया है। वो सर्वेंट तो उसको पैसे लाने का ज़रिया था, हमारा सर्वेंट से कोई नाता नहीं है। हमने जिसको पैसे देने होते हैं हम उसका नाम अपनी बुक से काटते हैं। अगर आपने हरि कुमार को कैश दिया, लेकिन किसके कहने पे दिया, रवि कुमार के कहने पे, तो आप अपनी बुक से रवि कुमार का नाम काटोगे, क्योंकि आपका लिंक रवि कुमार से है, हरि कुमार से नहीं है। तो आपका बिजनेस किसको पैसे दे रहा है, रवि कुमार को पैसे दे रहा है, हरि को नहीं दे रहा। दे हरि को रहा है, लेकिन हरि से हमारा कोई लिंक नहीं है। हरि तो उसका असिस्टेंट बन के आपके पैसे ले गया आपसे आके, आपका हरि से कोई लिंक नहीं था। आपका लिंक किससे था, रवि कुमार से। तो इसका मतलब आप अपनी बुक्स में ये बोलोगे कि आपने रवि कुमार को पैसे दे दिए, बिजनेस रवि कुमार को पैसे दे रहा है।
तो इस transaction में दो एस्पेक्ट नज़र आ रहे हैं मुझे साफ साफ। एक तो डेबिट the receiver है, रवि कुमार पैसे ले रहा है, तो बिजनेस बोलता है कि जो भी मेरे से कुछ लेगा उसका नाम मैं कहाँ पे रखूँगा, डेबिट पे रखूँगा। तो रवि कुमार अकाउंट डेबिट आ जाएगा, Ravi Kumar account debit 5000, debit the receiver, debit the receiver, Ravi Kumar debit हो गया। अब रवि कुमार डेबिट हो गया, लेकिन अब क्रेडिट वाला एस्पेक्ट ढूंढना रह गया। क्रेडिट वाला एस्पेक्ट है कि बिजनेस रवि कुमार को पैसे दे रहा है तो बिजनेस से कुछ जा रहा है। क्रेडिट वाला एस्पेक्ट क्या आ गया, क्रेडिट what goes out, क्या जा रहा है, कैश जा रहा है। और बिजनेस बोलता है कि जो चीज़ मेरे से जाएगी उसको मैं क्रेडिट पे रखूँगा। मेरे पास तीन क्रेडिट हैं, credit what goes out, credit all incomes and gains, credit what goes out, credit all incomes and gains and credit the giver. Credit the giver इसमें कोई है नहीं है, credit all incomes and gains भी इसमें नहीं है, तो क्या आ गया, क्रेडिट what goes out. क्योंकि transaction कह रही है कि इससे कैश जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, to cash account, credit what goes out. Business बोलता है जो चीज़ मेरे से जाएगी उसके नाम को मैं क्रेडिट पे रख दूंगा, तो मेरी एंट्री पास हो गई, Ravi Kumar account debit to cash account. Next है गुड्स गिवन एज चैरिटी। आपने गुड्स एज अ चैरिटी दे दी, बिजनेस ने गुड्स दे दी अपनी तौर से एज अ चैरिटी, तो बिजनेस इसका मतलब दान कर रहा है। बिजनेस क्या दान कर रहा है, अपनी चीज़ें दान कर रहा है। चीज़ें कौन सी होती हैं, जिसको बिजनेस बेचता है और ख़रीदता है, जिसमें बिजनेस डील करता है। जैसे आयरन डीलर के लिए चीज़ें कौन सी हैं, आयरन। फर्नीचर डीलर के लिए चीज़ें कौन सी हैं, फर्नीचर एंड सो ऑन। तो बिजनेस चैरिटी में चीज़ें दे रहा है, तो मैं सबसे पहले अपना डेबिट देखूंगी। मेरे पास तीन डेबिट हैं। डेबिट the receiver, business से कोई ले रहा है। अगर बिजनेस किसी को चैरिटी दे रहा है तो वो बंदा बिजनेस से चीज़ें ले रहा होगा, लेकिन हम उसका नाम क्यों लिखें बिजनेस में, बिजनेस अपनी बुक्स में उसका नाम क्यों लिखें, क्योंकि बिजनेस उसका नाम रिकॉर्ड नहीं करेगा। बिजनेस सिर्फ उसी का नाम अपनी बुक्स में डेबिट पे रिकॉर्ड करेगा जिससे बिजनेस ने बाद में कुछ वापस लेना हो। अगर हम किसी को दान कर देते हैं तो बाद में उससे कुछ लेते थोड़ा है वापस, इसलिए बिजनेस उसका नाम याद नहीं रखेगा। तो डेबिट the receiver वाली ऑप्शन चली गई। फिर है debit what comes in. Business में कुछ आ रहा है? नहीं, बिजनेस तो वो खुद कुछ चीज़ें दे रहा है, बिजनेस में कुछ भी नहीं आ रहा। अगला है debit all expenses and losses. Business के लिए कोई एक्सपेंस की बात है? यस, बिजनेस का एक्सपेंस है चैरिटी। एक्सपेंस का क्या नाम है? चैरिटी। तो बिजनेस कहता है मेरे लिए जो भी एक्सपेंस का नाम होएगा उसको मैं डेबिट पे रखूँगा।
तो चैरिटी अकाउंट डेबिट कितना आ जाएगा? 200। बिजनेस के लिए खर्चा कितने का हो गया? 200 का। मुझे डेबिट वाला एस्पेक्ट मिल गया। अब मैंने कौन सा एस्पेक्ट ढूंढना है? क्रेडिट वाला। बिजनेस चीज़ें दे रहा है तो मेरे पास 3 क्रेडिट है। 3 क्रेडिट कौन से हैं? एक तो है क्रेडिट the giver, business को कोई कुछ दे रहा है इस transaction में? नहीं। दूसरा है क्रेडिट what goes out और तीसरा है क्रेडिट ऑल इनकम्स। इनकम तो इसमें कोई है नहीं है, लेकिन क्रेडिट what goes out वाली ऑप्शन सूट कर रही है क्योंकि बिजनेस से कुछ जा रहा है। क्या जा रहा है? चीज़ें जा रही हैं। और चीज़ें अगर हम बेचते नहीं हैं तो उसके लिए हम परचेजेस वर्ड ही यूज़ करते हैं। तो बिजनेस से चीज़ें जा रही हैं, क्रेडिट what goes out, तो चीज़ें के लिए हम कौन सा वर्ड यूज़ करेंगे? Purchases. To purchases account 200 being goods given as charity. इस तरह से मेरी ये journal पास हो गई। इस journal का रूल कौन सा लगा? Debit all expenses and losses and credit what goes out. Thanks a lot. Please अगर आपको journal पूरे अच्छे तरीके से समझ आ रही है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए as maximum as you can. अगले वीडियो में मैं फिर अपेयर करूँगी how to journalise के डिफरेंट टॉपिक्स लेके। Thank you.